नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करूंगा कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी के अपडेट के बारे में, कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी के डिटेल्स के बारे में। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा कंटिन्यूसली वीडियो और इन्फॉर्मेशन पाने के लिए। तो सबसे पहले मैं डिस्कशन करूंगा LAXMI ORGANIC के बारे में। तो LAXMI ORGANICS के बारे में बात करूं तो इस कंपनी एक देखा जाए तो, अ, केमिकल्स इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं और LAXMI ORGANIC नाम में ही लक्ष्मी है, तो कितना लक्ष्मी है मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। उससे पहले आप देखिएगा कंपनियां मतलब कंपनी स्टार्ट हुआ था 1989 से और कंपनी के जो प्रोडक्ट है आप देखेंगे कंपनी आप देखेंगे यहाँ पे इत, अ, जो इथाइल एसिटिक एसिड है वो कंपनी बनाते हैं, मैन्युफैक्चरिंग करते हैं और स-, इस, इस केमिकल सेक्टर के स्पेशलिटी जो केमिकल्स है उस ग्रुप के साथ भी जुड़कर काम कर रहा है। तो अभी मार्केट में जो डिमांड है स्पेशलिटीज केमिकल का, उसका डिमांड घट चुके हैं। तो इस डिमांड घटने के कारण सिर्फ यही केमिकल कंपनी ही पूरे के पूरा केमिकल इंडस्ट्रीज का, पूरा के पूरा केमिकल, आ, सॉरी, केमिकल इंडस्ट्रीज का एक बड़ा सा प्रेशर देखने को मिला और बड़ा सा करेक्शन देखने को मिला। चाहे वो आप एसआरएफ को भी देख ले, चाहे वो आप रिलायंस को भी देख ले। आप कहेंगे सर रिलायंस, हाँ रिलायंस को भी केमिकल का बिजनेस है और केमिकल का बिजनेस में इस बार जो रिजल्ट पब्लिश किया, आ, रिलायंस ने, वहाँ पे टोटली मेंशन किया गया कि, आ, केमिकल बिजनेस में ही सबसे ज़्यादा कंपनी का मतलब मार्जिन कम देखने को मिला, मतलब मार्जिन मतलब कंपनी का, आ, सेल्स डाउन देखने को मिला और बाकी सेक्टर तो ठीक ठाक है। तो इस कंपनी का परफॉर्मेंस क्या है देखिए, पी रेशियो 54 है। मैं एक एक चीज़ आपको मैं बता दूं कि पी रेशियो हर कोई केमिकल इंडस्ट्रीज कंपनी के ऊपर हाई देखने को मिला है, तो बहुत हाई था, एक टाइम तो 100 के ऊपर था, आज कितना 50 के आसपास है। इसका मीडियम पी रेशियो भी 41 है। इसका मतलब पी रेशियो में एक, अ, जो लेवल्स है वो लेवल्स अभी भी मेंशन हो रहा है, तो वो लेवल्स कंपनी के लिए खासियत बन सकता है। तो मेरे हिसाब से इस कंपनी के ऊपर फोकस जरूर रखना, क्योंकि कंपनी का जो पी रेशियो है अभी करेक्शन हुआ है, तो इस करेक्शन के का-, बाद कंपनी के ऊपर एक मोमेंटम देखने को मिल सकता है। डेप्ट कम है, इनकम भी है, हाथ में कैश नेगेटिव है, क्योंकि कंपनी खुद के पैसे को फिर से कंपनी के बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहा है। तो कंपनी के जो दो पॉइंट्स मुझे बेस्ट लगा, आरओसी तो ठीक है, ईबिटा मार्जिन भी ठीक है, इंटरेस्ट कवरेज भी बहुत शानदार है, 12% के आसपास इंटरेस्ट कवरेज है। हाँ, थोड़ा सा मार्केट कैप टू सेल्स के बारे में बात करूँ तो कंपनी को एक रुपये कमाने के लिए company two point four zero rupees payment करना पड़ रहा है। इसका मतलब कंपनी में, आ, थोड़ा सा पैसा ज़्यादा लग रहा है कंपनी के ऊपर एक रुपये कमाने के लिए डबल से भी ज़्यादा पैसा लग रहा है। तो कोई बात नहीं, कभी-कभी कुछ बिजनेस में, मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस में ऐसे चलता रहता है। तो कंपनीज के जो म-, प्रॉफिट एंड लॉस है, मतलब जो profit and loss year of year में है, तो आप देखेंगे तो कंपनी का सेल्स कंटिन्यूसली इंक्रीज हो रहा था। इस मार्च में, मतलब इस साल में कंपनी का सेल्स डाउन हो गया। क्यों? मैं पहले ही बोल चुका हूँ, स्पेशलिटी जो केमिकल्स है इसका डिमांड कम हुआ, और डिमांड कम होने के पीछे और एक कारण है, वो है चाइना। चाइना ने क्या किया, स्पेशलिटी केमिकल्स को बाहर की कंट्री में जैसे यूएस, यूके, यूरोप, इस कंट्री में क्या कर रहा है, कंपनी बेच रहा है, और वो भी सस्ते दामों में। और इस सस्ते दामों में बेचने के कारण इंडियन जो केमिकल्स कंपनी है, जो स्पेशलिटी केमिकल्स कंपनी है, तो उसके ऊपर प्रेशर देखने को मिला, क्योंकि मार्केट में सप्लाई ज़्यादा हो गया और डिमांड कम हो गया। तो इस सप्लाई डिमांड का जो फ़र्क दिखा उसके चलते शेयर के ऊपर प्रेशर देखने को मिला है। तो कंपनी इसके देखिए सेल्स ग्रोथ तो ठीक है, प्रॉफिट ग्रोथ भी ठीक है, सिर्फ करंट जो ईयर्स है इस करंट ईयर्स में कंपनी के ऊपर करेक्शन देखने को मिला है। तो ओवरऑल बात करूँ कंपनी के जो बैलेंस शीट है इसमें आप देखेंगे तो रिजर्व के बारे में बात करूँ तो रिजर्व भी लगातार ग्रोथ होता जा रहा है। तो बोरिंग्स के बारे में बात करूँ तो बोरिंग्स भी अच्छा खासा ग्रोथ होता गया। तो कंपनीज की जो सी डब्ल्यू I P है ये भी मुझे बहुत शानदार लगा, क्योंकि देखिए कंपनी इस सिचुएशन में भी, तो देखिए इस बार सी सी डब्ल्यू I P में कंपनी साढ़े चार सौ करोड़ के आसपास पैसा लगा के रखा है। प्रोसेसिंग में है, जो जो प्रोसेसिंग खत्म होने के बाद डायरेक्टली आपको वो फिक्स एसेट में दिखेगा। तो इसका मतलब फिक्स एसेट नेक्स्ट ईयर में 1100 करोड़ के आसपास देखने को मिलेगा। तो आप कहेंगे सर कर्जा नहीं लिया तो यहाँ पे प्रोसेसिंग के लिए पैसा कहाँ से आया? देखिए मैं पहले ही बोल चुका हूँ कंपनी के हाथ में जो कैश है, फ्री कैश फ्लो है, इस कैश फ्लो नेगेटिव इसीलिए दिखा रहा है क्योंकि इस पैसे को वहाँ पे इन, मतलब इंक्रीज किया गया। तो कुछ पॉइंट ऑफ व्यू से इस तरीके से देखने को आपको मिलेगा। तो मेरे हिसाब से इस कंपनी के ऊपर परफॉर्मेंस तो ठीक ठाक ही है, छोटा कंपनी है, थोड़ा थोड़ा सा इधर उधर तो होगा ही, ऐसे नहीं कि हर पैरामीटर्स हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव होगा, ऐसे होगा नहीं। तो इन्वेस्टर भी देखिए इस कंपनी के ऊपर जो स्टेक है उन्होंने कम किया, तो कम करने के पीछे कारण है क्योंकि अभी भी एक रिसर्च के रिपोर्ट के हिसाब से बताया जा रहा है कि अपकमिंग कुछ ईयर्स में, सॉरी अपकमिंग कुछ क्वार्टर्स में कंपनीज के ऊपर और भी प्रेशर आने वाला है, क्योंकि जो केमिकल्स का डिमांड है वो अभी भी क्लियर नहीं हुआ, अभी भी करेक्शन में है। तो इस हिसाब से कंपनी के ऊपर प्रेशर और भी बनेगा, क्योंकि सेल डाउन हो जाएगा तो कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन डाउन होगा। तो उस बेसिस में इंस्टीट्यूशन पहले से ही धीरे धीरे करके खुद का स्टेक कम किया है। तो आपका क्या राय है, मतलब आप कहेंगे सर यहाँ पे क्या करना चाहिए? देखिए यहाँ पे मैं एक ही बात कहूँगा कि कंपनी के ऊपर जिस तरीके से करेक्शन देखने को मिला, मैं ऑब्वियसली एक आ, मतलब बेरिश ट्रेंड में हूँ, कंटिन्यूसली यहाँ पे गिरावट के माहौल भी देखने को मिला है। तो मेरे हिसाब से और भी करेक्शन होने का चांसेस भी है, क्योंकि जो अपर साइड है उस अपर साइड को वो कंपनी ब्रेक नहीं कर पा रहा है। यहाँ पे रिटेस्ट रिटेस्ट किया, ऊपर गया तो फिर से देखिए डाउन साइड में मेरे हिसाब से यहाँ पे करेक्शन देखने को मिलेगा। और अगर डाउन साइड में ट्रेड करे टू हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ के नीचे तो एक सौ पचपन के आसपास आ सकते हैं। ये जो लाइफ टाइम का लो है आ, उस लेवल तक आ सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं कोई भी यहाँ पे आ, ट्रेड नहीं लूँगा, मैं इंतजार करूँगा किसी भी मौका मिले तभी मैं कुछ एंट्री लेवल्स बनाऊंगा। तो नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है AFFLE इंडिया लिमिटेड।
तो एफएल इंडिया लिमिटेड एक ऐसे कंपनी है जिसका मार्केट कैप करीबन चौदह हज़ार करोड़ के आसपास देखने को मिला। करंट प्राइस जो है वो हज़ार के आसपास है। तो कंपनी का पी रेशियो 58 के आसपास है, कंपनी का इंडस्ट्रीज पी रेशियो 36 है। कंपनी का R O C R O E base level में है और कंपनी का एनुअल इनकम भी अच्छा खासा है और कंपनी जीरो डेप्ट कंपनी है। कंपनी के देखिए आज तक कंपनी कोई भी डिविडेंड नहीं दिया, तो कंपनी में डिविडेंड नहीं दिया इसका मतलब कि कंपनी खराब हो गया, ऐसे बिल्कुल भी नहीं। कंपनी के सेक्टर वाइज देखा दूँ तो कंपनी एक आईटी सेक्टर से बिलोंग करते हैं और मीडियम एंड स्मॉल जो टाइप के कैटेगरीज के आईटी सेक्टर है उसके अंदर कंपनी का नाम देखने को मिलेगा। तो कंपनी बहुत छोटा है, करीबन चौदह हज़ार करोड़ के आसपास है। तो इस छोटे कंपनी के होने के नाते भी इस सेक्टर में कंपनी अच्छा खासा खुद को रिप्रेजेंट भी किया। ऐसे नहीं कि कंपनी का कर्जा ज़्यादा है, ऐसे नहीं कि कंपनी का आरओसी का ख़राब है, ऐसे नहीं कि कंपनी का सेल्स ठीक नहीं है, तो सब कुछ ठीक ठाक ही देखने को मिला है। तो कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है वो फ्यूचरिस्टिक विजन के हिसाब से है, क्योंकि कंपनी जिस प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहा है उस प्रोजेक्ट के ऊपर कंपनी फ्यूचर के लिए ही ग्रोथ करने के लिए काम कर रहा है। तो एफएल इंडिया के ऊपर मैं ऑब्वियसली एक पॉजिटिव मोमेंटम हमेशा देखता रहता हूँ और कंपनीज के कुछ पॉइंट्स नेगेटिव भी है, जैसे market cap to sales. Company को एक रुपये कमाने के लिए करीबन दस रुपया इन्वेस्टमेंट करना पड़ रहा है। तो ये मेरे हिसाब से एक हाई वैल्यूएशन के लेवल्स में कंपनी काम कर रहा है। तो कंपनी का जो पी रेशियो है वो भी देखिए 58 है, तो इंडस्ट्रीज पी रेशियो से कंपनी का पी रेशियो ज़्यादा है। अभी देखना है कि इस पी रेशियो मीडियम में कितना था, मीडियम में 69 है, इसका मतलब तो ठीक ठाक है। कंपनी में पी रेशियो में करेक्शन हुआ और वही रेंज को वो रिटेस्ट करने के लिए आ रहा है जो रेंज पहले रिटेस्ट करने के बाद एक बिग जर्नी देखने को मिला था। यहाँ पे आने के बाद बिग जर्नी, तो उसी रेंज में कंपनी आ रहा है, तो फिर से एक जर्नी आपको देखने को मिल सकता है। तो आप देखेंगे तो कंपनीज के जो आ, हाँ अर्निंग पर शेयर है, तो इस बार हाईएस्ट अर्निंग पर शेयर देखने को मिला 160 के आसपास है। तो कंपनी की जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो तो अभी तक पब्लिश नहीं हुआ। तो कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट कब आएगा मैं आपको बता दूँ। तो कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट आएगा थर्टीन थर्टी अगस्त 2023 में आ, कंपनी का रिजल्ट आने वाला है। तो उससे पहले कंपनी का ईयरली रिजल्ट किस तरीके से हुआ वो दिखा दूँ। देखिए कंपनी का सेल्स लगातार इंक्रीज हुआ, कंटिन्यूसली कंपनी ने सेल्स को क्या किया, लगातार इंक्रीज किए, 1400 करोड़ तक कंपनी पहुँच चुके हैं। और कंपनी देखिए प्रॉफिट भी अच्छा खासा किया, एक्सपेंस टैक्सेस सब कुछ मेंटेन करने के बाद। तो मुझे एक पॉइंट यहाँ पे आ, कुछ इस तरीके से दिखा कि कंपनी इस बीच में 2021 में कंपनी टैक्सेस को थोड़ा सा कम दिया था। तो देखिए कभी कोई टैक्सेस अगर कम दिया तो नेक्स्ट ईयर में आपको टैक्सेस ज़्यादा देना पड़ेगा। तो यहाँ पे नेक्स्ट ईयर में भी कंपनी वो टैक्सेस को नहीं मेंटेन किया। यहाँ पे देखिए 24 परसेंट का टैक्सेस था, 18 परसेंट सत्रह परसेंट हुआ, उसके बाद डायरेक्टली नौ परसेंट। तो इस टैक्स कम देने के कारण कंपनी का प्रॉफिट ज़्यादा दिख रहा है। अगर टैक्स ज़्यादा देना पड़े तो कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पे खा जाएगा। तो ये बात को भी आपको याद रखना है। तो आपको सिर्फ ये देखना नहीं है, आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखना है। यहाँ पे अगर ग्रोथ हो रहा है तो ठीक है।
तो कंपनीज के sales growth, profit growth, return of equity सब कुछ ठीक है। कंपनी आपको तीन साल में अच्छा खासा रिटर्न दिया, मगर एक साल में कुछ परफॉर्मेंस नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि इन्वेस्टर भी देखिए धीरे धीरे करके अभी अभी इसी टाइम में कंपनी के ऊपर निवेश कर रहा है, तो इसलिए एक अच्छा खासा मोमेंटम आपको देखने को मिलेगा। तो कैसा मोमेंटम होगा आपको मैं बता दूं। आप देखेंगे कंपनी के ऊपर कुछ इस तरीके से चार्ट पैटर्न क्रिएट हो रहा है। मैं आपको पहले भी मेंशन किया था, यहाँ पे शोल्डर, डबल शोल्डर, उसके बाद हेड, और यहाँ पे भी देखिए एक बार शोल्डर बना, फिर से मेरे हिसाब से एक शोल्डर क्रिएट करेगा। अगर इस शोल्डर कंप्लीट होता है तो जो कप का जो साइज है, इस साइज के हिसाब से आपको 21% का गेन मिल सकता है। इसके लिए इंतजार करना, अभी तक कोई भी एंट्री लेवल नहीं आया, इसको ब्रेकआउट करना पड़ेगा तभी एंट्री लेवल्स बनेगा। तो तब तक इंतजार करना, जल्दबाजी मत करना कि हाँ चलो पैटर्न्स बन गया तो मैं एंट्री ले लूँगा। पैटर्न्स अभी तक फाइनली क्रिएट नहीं हुआ, पैटर्न्स बना तो है, फाइनली वो एक्टिव नहीं हुआ, इसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा। और नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है DEEPAK NITRIED. तो DEEPAK NITRIED एक केमिकल इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं। तो कंपनीज के जो सबसे जो बेस्ट पॉइंट है कंपनी का जो मतलब बिजनेस है, उस बिजनेस में आप देखेंगे तो DEEPAK NITRIED मार्केट लीडर है, 70% मार्केट कैप्चर करके रखे हैं, और वो भी सोडियम नाइट्रेट। तो सोडियम नाइट्रेट बहुत ज़्यादा डिमांडेबल प्रोडक्ट है और इस प्रोडक्ट के ऊपर कंपनी 75% ओवरऑल मार्केट शेयर लेकर रखे हैं। तो इसका मतलब इस प्रोडक्ट के कारण शेयर के ऊपर एक पॉजिटिविटी हमेशा देखने को मिलता है। R O C R O E best है, पी रेशियो भी ठीक है कंपनीज के, आ, मतलब पी रेशियो के इंडस्ट्रीज पी रेशियो के हिसाब से कंपनी का पी रेशियो ठीक है। डेप्थ के बारे में बात करूँ तो एकदम जीरो डेप्थ है। हाँ, मुझे इस कंपनी का मैनेजमेंट में एक चीज़ मुझे हमेशा कॉमन देखने को मिलता है, वो सबसे पहले मतलब खाना पीना छोड़ देंगे, सबसे पहले वो डेप्थ के पीछे पड़ते रहे पड़े हुए हैं। डेप्थ वो हमेशा जीरो डेप्थ देखना चाहते हैं, एक ना के बराबर डेप्थ हो, यही उसका मेन मकसद है। क्योंकि मैं आप, अगर आपको मैं एक चीज़ दिखा दूँ तो आप देखेंगे तो कर्जा बोरिंग्स कितना एकदम धीरे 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 करके कंपनी इस बार कर्जे को एकदम ना के बराबर लेके आया और उस हिसाब से कंपनी रिजर्व को लगातार लगातार बढ़ाते चला गया। तो कंपनी में जो खासियत दो पॉइंट्स है, कंपनी का फिक्स एसेट भी बढ़ा और कंपनी हर साल में खुद का सी डब्ल्यू I P में निवेश करके रखते हैं, पैसा लगा के रखते हैं खुद का प्रोडक्शन में। अगर प्रोडक्शन में पैसा लगाया है तो कंपनी में एक प्लस पॉइंट मिलेगा, क्योंकि वो प्रोडक्शन डायरेक्टली आपको खत्म होने के बाद नेक्स्ट ईयर में उसको फिक्स एसेट में दिखेगा। इसका मतलब जो फिक्स एसेट जो लगातार इंक्रीज हो रहा है सिर्फ इसी के कारण। तो मेरे हिसाब से एक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा है तो एक प्लस पॉइंट और एक बिग पॉजिटिव पॉइंट यहाँ पे देखने को मिला है। तो कंपनी का जो कैश फ्लो है वो भी देखिए लगातार लगातार इंक्रीज होता जा रहा है। अभी कंपनी में वीकनेस क्या है, कंपनी के sales growth, profit growth, return of equity सब कुछ ठीक है। नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ तो जो पिछले बार हज़ार करोड़ के आसपास प्रॉफिट हुआ था, इस बार साढ़े आठ सौ करोड़ के आसपास प्रॉफिट हुआ। इसका एक ही कारण है, केमिकल इंडस्ट्रीज में डिमांड जो है वो कम हुआ है, घट चुके हैं, तो इसलिए हर केमिकल कंपनीज के ऊपर प्रेशर है। ऐसे नहीं कि सिर्फ DEEPAK NITRIED के ऊपर प्रेशर है, बाकी सारे के सारे केमिकल कंपनीज के ऊपर प्रेशर है, चाहे वो रिलायंस हो उसके ऊपर भी प्रेशर है, चाहे वो एस आर एफ हो उसके ऊपर भी प्रेशर है। तो मेरे हिसाब से केमिकल इंडस्ट्रीज़ के ऊपर अभी से आपको फोकस रखना चाहिए, क्योंकि जब ये सारे जो डिमांड है वो जो कम हुआ है मार्केट में, अगर डिमांड बढ़ गया तो मार्केट में तेज़ी देखने को मिलेगा इस सारे शेयर में। फिर भी देखिए इस टाइम में भी कंपनी अच्छा खासा आपको रिटर्न जनरेट करके दिया, अच्छा खासा सेल्स को प्रॉफिट को दिखाने के बाद अच्छा खासा रिटर्न भी जनरेट करके दिया। और इसीलिए देखिए इंस्टीट्यूशन भी कंपनीज के ऊपर बने हुए हैं, चाहे वो एफ I हो, चाहे वो डी I हो, चाहे वो पब्लिक्स हो। तो कंपनीज के जो चार्ट पैटर्न बना उसके बारे में डिस्कशन करूँ तो DEEPAK NITRIED के ऊपर मैं कुछ इस तरीके से टेक्निकली चार्ट पैटर्न आपके साथ शेयर किया था, जो एक लॉन्ग जर्नी के लिए एक बार बार वो एक रेजिस्टेंस को फेस करा था। और रेजिस्टेंस ने देखिए ब्रेकआउट किया। मैं आपको बहुत बार बोल चुका हूँ, मैं किसी भी लेवल्स को ब्रेकआउट करते हैं तो मैं एंट्री नहीं लेता, मैं इंतजार करता हूँ उस लेवल को वो रिटेस्ट करे। यहाँ पे रिटेस्ट किया यहाँ पे, और उसके बाद यहाँ पे देखिए ग्रीन कैंडल बना और सेकंड ग्रीन कैंडल जब क्लोजिंग हुआ उसके ऊपर मैंने एंट्री ले लिया, मतलब यहाँ पे एंट्री लिया। और मैं आपको मेंशन भी किया था, TELEGRAM में भी मेंशन किया था, जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस लेवल के ऊपर एंट्री लिया और मेरा टारगेट यहाँ तक बना। क्यों यहाँ तक टारगेट रखा? क्योंकि यही लेवल कंपनी के लिए एक बिग रेजिस्टेंस कम सप्लाई जोन है, क्योंकि यहाँ से ही कंपनी के ऊपर बिग क्रैश देखने को मिला है। तो देखिए टच किया और उसके बाद क्रैश, और इस लेवल से एंटी लेवल से अगर मैं एग्जिट लेवल तक देखूँ तो करीबन अब मुझे टेन परसेंट का गेन मिला, और वो भी नौ दिनों के अंदर अंदर। तो नौ दिनों में टेन परसेंट का गेन कोई खराबी होता क्या? बिल्कुल भी नहीं। आपके मेरे हिसाब से तो ठीक है, आपके हिसाब से कुछ अलग हो सकते हैं। तो बाकी अभी फ़िलहाल के लिए कोई भी ट्रेड नहीं बना, तो अभी डाउन साइड के ट्रेड में है, तो मेरे हिसाब से यहाँ पे नीचे इस लेवल तक आ सकते हैं। तो आने दीजिए, कोई भी लेवल्स बनेगा तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूँगा। नेक्स्ट जो कंपनी जिसका नाम है रेमिडियम लाइफ केयर लिमिटेड, तो ये एक केमिकल सेक्टर से बिलोंग करने वाला कंपनी है। तो इसको सॉरी माफ़ी चाहता हूँ, ये एक ट्रेडिंग कंपनी है। और इस ट्रेडिंग कंपनी के ऊपर बात करूँ तो कंपनी के ऊपर एक शानदार मोमेंटम देखने को मिला। एक टाइम कंपनी का प्राइस था पचास रुपीज़ के आसपास, और वो भी एक साल पहले दो हज़ार सॉरी एक साल नहीं छः मंथ पहले जनवरी मंथ में तेईस रुपीज़ था, और आज कितना, आज करीबन चौदह सौ रुपीज़ पंद्रह सौ रुपीज़ के आसपास। अगर मैं कैलकुलेट करके भी आपको दिख, दिखा दूँ तो पंद्रह सौ के साथ आप ट्वेंटी थ्री डिवाइड करेंगे तो सिक्सटी फाइव टाइम्स रिटर्न दे चुके हैं, सिक्सटी फाइव टाइम रिटर्न। तो ऐसे रिटर्न ऑपरेटर ऑपरेटर का गेम में ही मिल सकता है। तो देखिए आप कहेंगे सर पहले अगर आपको बत, आपने बता दिया होता तो मैं इसके ऊपर जरूर निवेश करता। देखिए मैं इस तरीके से कंपनी के ऊपर काम नहीं करता हूँ। हाँ, मैं कुछ इन्फॉर्मेशन आपको शेयर करता हूँ। ये कंपनी इस बार BONUS देने वाला है नाइन इस टू फाइव का, मतलब हर पाँच शेयर में आपको नौ शेयर कंपनी BONUS के हिसाब से देने वाले हैं।
शायद इस BONUS के चक्कर में ही शेयर के ऊपर इतना तेज़ी से ग्रोथ देखने को मिला। तो बाकी आप समझदार हैं, आप आपके हिसाब से रिसर्च के हिसाब से काम करिए। मेरे वीडियो टोटली एजुकेशन पर्पस में था और कोई भी बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं था, क्योंकि मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड पर्सन नहीं हूँ, मैं आपको रिकमेंड नहीं कर सकता। मेरा काम है आपको सारे इन्फॉर्मेशन दिखाना एज ए एजुकेशन पर्पस में, बाकी आप रिसर्च करके ही काम करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।